नमस्कार, आदाब, गुड इवनिंग। मेरा नाम है बिलाल और मैं करता हूं आप सभी का स्वागत doubtnut लाइव पर। मैं आशा करता हूं कि बच्चों आप सभी लोग अपने घरों में एकदम सुरक्षित होंगे, स्वस्थ होंगे और जी एकदम तंदुरुस्त भी होंगे। और क्या कर रहे होंगे और कर रहे होंगे हमारी आज की इस इंपॉर्टेंट क्लास का इंतज़ार। हम आज की क्लास में बात करने वाले हैं इस इंपॉर्टेंट से टॉपिक के साथ जो आप सभी की स्क्रीन पे लिखा है, TRANSLATION. कल हमने इस अध्याय को ध्यान से करा था और इसके इस अध्याय से संबंधित जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो आप सभी के सामने रखी गई थी। कल जो TRANSLATION पाठ हम लोगों ने आप सभी के साथ शुरू किया था उसके अंदर हम लोगों ने यही देखा था कि TRANSLATION करने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या है और उसको किस तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज की ये जो हमारी क्लास होने वाली है इसके अंदर भी हम लोग TRANSLATION का चैप्टर टू कह सकते हैं आप, इसको आप सभी के सामने रखने वाले हैं। क्या देखेंगे आज? आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कि TRANSLATION यानी कि जब आप लोग Hindi के सेंटेंसेस को English में लेके जाते हैं तो किन बातों का आपको ध्यान रखना होता है, उसको चेंज करने का, अर्थात Hindi के वाक्यों को English में चेंज करने का बेहतरीन तरीका या फिर बेहतरीन प्रोसीजर क्या है वो आप सभी के सामने बताया जाएगा, बताया जाएगा। आप सभी को Steps बताए जाएंगे। अब अब आप जब आप इन Steps को फॉलो करेंगे तो आप क्या कर पाएंगे, आप आसानी से Hindi के वाक्यों को English में कन्वर्ट कर पाएंगे। प्रैक्टिस होगी, दबाकर हम लोग क्या करेंगे, एक एक सेंटेंस को English में कन्वर्ट करते रहेंगे। ये तो रही हमारी आज की क्लास के बारे में कि आज हम लोग क्या बातें आप सभी के समक्ष करने वाले हैं। What are the things which we will be learning today, these are the topics which have been shared. अब एक एक कर कर आगे बढ़ लेते हैं। आप सभी की स्क्रीन पर क्या लिखा है, आप सभी की स्क्रीन पर लगा है, लिखा है कि अगर आप लोग Class 10th में पढ़ने वाले students हैं और अगर आप बच्चों के पास क्या है बच्चों, हमारे पास बहुत सारे बच्चे हैं जो Class 10th के हैं, तो भैया Class 10th वाले बच्चों आप सभी के लिए एक प्यारी सी खुशखबरी है। खुशखबरी ये है कि doubtnut ने अपना रिवीजन कोर्स स्टार्ट किया है। अगर अभी तक आपने किसी कारणवश किसी भी कोर्स के अंदर doubtnut में एडमिशन नहीं लिया है तो आपके लिए रिवीजन कोर्स में एडमिशन लेना क्या है बच्चों, बहुत ही मैंडेटरी है। ठीक है, ये जो आपका रिवीजन कोर्स है पंद्रह फरवरी से शुरू हुआ है। भाई इस रिवीजन कोर्स की इतनी खासियत क्या है जो सर हमें बता रहे हैं? इस रिवीजन कोर्स की कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो आप सभी की स्क्रीन पर लिखी हुई हैं। ये जो रिवीजन कोर्स है ये कैरी करता है, अपने साथ रखता है दो हज़ार से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये जो दो हज़ार से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये आपके प्रीवियस पेपर्स में पूछे जा चुके हैं, क्या किए जा चुके हैं या फिर इनके पेपर में आने के चांसेस हैं। तो आपके पास एक बहुत ही ज़बरदस्त क्या होने वाला है बच्चों, क्वेश्चंस का ख़जाना होने वाला है, ट्रेजर होने वाला है। आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो आप अपने आप को मजबूत कर पाएंगे आपके एग्जाम के संबंध में। आपकी जो क्लासेस होंगी वो एक सौ तीस घंटे की होने वाली हैं, अर्थात अगर हम इनको टाइम ड्यूरेशन में समझना चाहें तो लगभग दो महीने की आपकी क्लासेस होने वाली हैं। जो क्लासेस होंगी वो आपकी लाइव होंगी, यानी कि जो टीचर्स आपको पढ़ाएंगे वो क्या करेंगे बच्चों, वो आपके साथ लाइव इंटरेक्शन करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके साथ कोई भी डाउट और कन्फ्यूजन रहेगा तो आप, तो आप अपने टीचर से तुरंत के तुरंत ही वहाँ पर अपने टीचर से उस डाउट को क्लियर कर सकते हैं और आपके टीचर आपके डाउट को क्लियर करते चलेंगे। जो टीचर्स आपको पढ़ाएंगे वो अपने सब्जेक्ट के संबंध में क्या है, one of the best teachers हैं, उनको अपने सब्जेक्ट के बारे में बहुत ही अच्छा ज्ञान है and they have been giving very good results from last years. अब आप आगे देखिए कि जो टीचर्स आपको पढ़ा रहे हैं वही क्या करेंगे, आपको आपके चैप्टर से रिलेटेड नोट्स बना के देंगे और इसी के साथ आपको टेस्ट भी वही टीचर्स कंडक्ट कराते रहेंगे। तो आपके पास क्या रहेगा बच्चों, आपके पास एक बहुत ही कंप्लीट पैकेज जाएगा। जो भी चीज़ें आप सभी के सामने रहेंगी उसके बारे में आपको सीखने का बहुत ही अच्छा मौका मिलने वाला है। आपकी जो ये क्लासेस होने वाली हैं इसके अंदर गाइडेंस भी आपको दी जाएगी। अधिकतर कंफ्यूजन यही है अभी कि अभी एग्ज़ाम कब होगा कब नहीं होगा, किस बोर्ड का कब होने वाला है, इसी को लेके कंफ्यूजन रहता है। तो इसकी पूरी पूरी जानकारी आपको आपकी गाइडेंस क्लास में देती जी, दे, देती जा रहेगी। आपको स्ट्रेटजीज बताई जाएंगी। स्ट्रेटजीज का मतलब क्या है कि what are the tricks, what are the ways by that you can be a topper, कि आप कैसे अपने आप को एक टॉपर स्टूडेंट बना सकते हैं, कैसे एक एवरेज स्टूडेंट से you can turn yourself into a topper. ये आपको तरीका बताया जाएगा कि वो क्या-क्या तरीके हैं जिनको आपको फॉलो करना होगा अपने पेपर में और उसके द्वारा आप अपने आप को एक बेहतरीन छात्र बना सकते हैं। आपकी ये जो कोर्स की फ़ी है ये टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपये होने वाली है। आपका जो पूरा कोर्स रहेगा उसकी फ़ी होगी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ और जो ड्यूरेशन रहेगी आपकी वो दो महीने रहेगी। अच्छा, इस कंप्लीट कोर्स के अंदर आपके सामने क्या-क्या रहेगा, आपके साइंस के सब्जेक्ट को, आपके मैथमेटिक्स, आपके English और आपके सोशल साइंस यानी कि एसएसटी के सब्जेक्ट को कंप्लीट कराया जाएगा। ठीक है, और ये जो ड्यूरेशन रहेगी ये दो महीने की रहेगी। अब एक अच्छी खुशखबरी आप सभी के सामने है, आपको ये जो आपकी फ़ी है जो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपी है, doubtnut मौका दे रहा है कि आप इस फ़ी को कम भी कर सकते हैं। वो कैसे? आपको ये कूपन कोड का इस्तेमाल करना होगा। जब आप लोग एडमिशन लेंगे तो आपको एम ए आर की मार्क एस नाइन्टी कूपन कोड का इस्तेमाल करना होगा और अब जब आप इस कूपन कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आप क्या कर पाएंगे, तो आप लोग ये जो आपकी फ़ी है वो टू थाउजेंड रुपी में आप इसको कन्वर्ट कर लेंगे और फिर इतने ही रुपये में आप अपने रिवीजन कोर्स में एडमिशन ले पाएंगे। तो आपको डिस्काउंट मिल रहा है, तो आपको डिस्काउंटेड प्राइस अगर अवेल करना है तो इस कूपन कोड को यूज़ कीजिए और डिस्काउंटेड प्राइस में doubtnut के रिवीजन कोर्स में दो महीने के लिए अपने आप को एनरोल कीजिए और इन सभी बेनिफिट्स का फ़ायदा उठाइए। अब आगे बढ़ लेते हैं। अगर आप लोग कुछ और जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, if you want to know something more about this course, तो आपकी स्क्रीन पर जो नंबर दिया गया है, द गिवन नंबर, आप इस पर मिस कॉल कीजिए, कॉल कीजिए। जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे, हमारे साथी होंगे, वो आपको पूरी जानकारी आपके कोर्स के बारे में देते चलेंगे। आपकी स्क्रीन पर एक और बात है कि अगर आपका कोई और डाउट हो, कंफ्यूजन हो, तो आप क्या कर सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स के अंदर भी ये लिख सकते हैं कि yes sir, I have interest in this specific course. आप कमेंट कर दीजिए, हमारे साथी क्या करेंगे बच्चों, आपके कमेंट्स को पढ़कर आपसे कांटेक्ट करेंगे और आपको रिवीजन कोर्स के बारे में पूरी पूरी जानकारी दे देंगे। क्यों ना एक चीज़ हम खुद ही कर लें आपके साथ। आप सभी की स्क्रीन पर एक सवाल आने वाला है, क्या लिखा होगा, क्या आप class tenth board revision course को ज्वाइन करना चाहेंगे? आपकी स्क्रीन पर यह क्वेश्चन होगा। आपको क्या कर लेना है जी, आपको हाँ या ना में इसका आंसर दे देना है। आपकी स्क्रीन पर दो ऑप्शंस होंगे, आप जल्दी से सही ऑप्शन को चूज कीजिए। फिर हम लोग क्या कर लेते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ लेते हैं, अपनी क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं।
बहुत बढ़िया। अधिकतर बच्चों ने बिल्कुल क्या करा है बच्चों, अपने रिस्पॉन्स शेयर किए हैं। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अब आप सभी बच्चे हो जाइए तैयार, हम लोग करने वाले हैं अपनी क्लास को शुरू। क्लास शुरू करी थी जब हमने कल की क्लास आप सभी के साथ करी थी तो आपको कुछ बातें बताई गई थी कि जब भी आपके क्या होते हैं बच्चों, जब भी आपके Hindi के वाक्य होते हैं, आपके पेपर के अंदर ये पूछा जाता है कि when you have Hindi sentences then you were asked to complete your convert those sentences into English. आपसे कहा जाता है कि आप अपने Hindi के वाक्यों को क्या कीजिए, अंग्रेजी में अनुवादित कर दीजिए, उनको अंग्रेजी में ट्रांसफ़र कर दीजिए, उनको अंग्रेजी में ट्रांसलेट कर दीजिए। आपको करना क्या होता है, चलिए एक एक कर कर इसी बात को हम लोग आप सभी के सामने रखते चलते हैं। कल बात मैंने आपको बताई थी कि वो बेहतरीन तरीका, वो बेहतरीन वे, वो बेहतरीन स्टेप जिसके द्वारा आप आसानी से अपने Hindi के सेंटेंसेस को English में चेंज कर पाएंगे, वो क्या है कि जब भी आपके पास कोई Hindi का सेंटेंस हो उसके आखिर के दो शब्दों को देखिए। जब भी आपके पास Hindi का कोई भी सेंटेंस हो उसके आखिर के दो शब्दों को देखिए। आपको उन दो शब्दों के आधार पर ही क्या करना है, अपने पूरे सेंटेंस को ट्रांसफ़र करना होगा, उसको क्या करना होगा, ट्रांसलेट करना होगा। देखिए जब भी आपका Hindi का कोई वाक्य है और अगर उसके आखिर में क्या आ रहा है बच्चों, अगर उसके आखिर में आ रहा है त है, ठीक है, ते है, या फिर क्या आ रहा है बच्चों, ती है। अगर आपके Hindi के किसी भी वाक्य के अंदर ता है, ती है और ती ही आ रहा है, इसका मतलब क्या होगा कि वो आपका प्रेजेंट सेंटेंस होगा, प्रेजेंट का अर्थात वर्तमान काल का। और इसके अंदर आपको सेंटेंस बनाने होंगे सब्जेक्ट, आपको लगाना ही होगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसी के साथ फिर आप लोगों को एस और ई एस लगाना होगा और आपको लगाना होगा ऑब्जेक्ट। आपको ये दो शब्द अगर मिलते हैं, ता है, ती है, ते है, और इसी के साथ ता हूँ भी, ठीक है, ता हूँ, ये भी आपका वर्तमान का रहेगा। अगर आप लोगों का सेंटेंस क्या है, अगर आप लोगों का Hindi का कोई वाक्य है और उसके आखिर में क्या आ रहा है, उसके आखिर में, उसके आखिर में आ रहा है था, थी, थे, या फिर रहा था, ठीक है, रही थी, अगर ये सब शब्द आ रहे हैं, था, थी, थे, रहा था, रही थी, रहे थे आ रहा है, इसका मतलब क्या रहेगा कि वो आपका जो सेंटेंस होगा वो भूतकाल का होगा। अगर हम English में समझना चाहें तो पास्ट टेंस का होगा। और पास्ट टेंस में आपको कैसे सेंटेंसेस को बनाना होता है, आपको सब्जेक्ट, वर्ब की सेकंड फॉर्म और ऑब्जेक्ट को लगाना होता है। बस ये आपको ध्यान रखना है कि सेंटेंस के आखिर के दो शब्दों को आप पहचान लीजिए और उसी के आधार पर फिर आप अपने सेंटेंस को बना लीजिए। अगर आपका English का जो सेंटेंस है, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपका Hindi का जो सेंटेंस है और फिर उसको अगर आपको English में लेके जाना है, आप अपने Hindi सेंटेंस के आखिर में अगर ये पाएँ, क्या पाएँ, अगर आपके Hindi के सेंटेंस में गा, गे और गी। अगर ये तीन शब्द आ रहे हैं, गा, गे, गी, इसका मतलब क्या होगा बच्चों? इसका मतलब ये होगा कि आपका ये जो सेंटेंसेस होंगे वो भविष्य के होंगे। इसका मतलब क्या रहा कि भैया वो फ्यूचर टेंस के होंगे। किस टेंस के होंगे? वो आपके फ्यूचर टेंस के होने वाले हैं। और फ्यूचर टेंस में आपको कैसे बनाने होते हैं सेंटेंसेस? आपको सब्जेक्ट लगाना होता है, आपको उसके बाद विल लगाना होता है, फिर आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद ही आप लोगों को ऑब्जेक्ट लगाना होता है। क्लियर? तो ये आपको हमने जल्दी से क्विक रिकैप करा दिया। ता, ते, थी होगा तो वो वर्तमान काल होगा, था, थी, थे, रहा था, रही थे होगा तो वो आपका पास्ट टेंस होगा। ऐसे ही गा, गी, गे, रहा होगा, रही होगा, ये सब होगा तो ये आपका फ्यूचर टेंस होगा। कैसे सेंटेंस को बनाना है? सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, एस ई एस और ऑब्जेक्ट प्रेजेंट में, पास्ट में सब्जेक्ट, वर्ब की सेकंड फॉर्म और ऑब्जेक्ट, और फ्यूचर में सब्जेक्ट, विल, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। इनको आप लोग याद रखिएगा। अब हम लोग एक एक कर कर इन्हीं इसी तरीके से सेंटेंसेस को चेंज करेंगे। यहाँ पे क्या लिखा है? पंखा चल रहा था। आपके सामने ये Hindi का सेंटेंस आया और आपने इस Hindi के सेंटेंस को बिल्कुल ध्यान से देखा। जब आपने इस सेंटेंस को ध्यान से देखा तो आपको क्या करना है, आपको आखिर के दो शब्दों को देखना है। यहाँ पे क्या लिखा है बच्चों? यहाँ पर लिखा है रहा था। और आपको पता है कि जब भी आपके पास कोई Hindi का वाक्य है और उसके आखिर में था है, इसका मतलब क्या है कि वो भूतकाल का है और इसका मतलब क्या रहा कि भैया वो पास्ट टेंस का है। अब आपको इसको क्या करना है, अगर आपको इसको क्या करना है, ट्रांसफ़र करना है या फिर ट्रांसलेट करना है Hindi से English में, तो सबसे पहले आपने इसके टेंस को पहचान लिया। अब आपने क्या लिखा, यहाँ पर लिखा है रहा था। रहा था का मतलब क्या रहा, ये आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, पास्ट कॉन्टिन्यूअस है। क्या रहा ये सेंटेंस आपका पास्ट कॉन्टिन्यूअस है। और पास्ट कॉन्टिन्यूअस में कैसे बनता है सब सेंटेंस? सब्जेक्ट होता है, आपके पास वॉज होता है, आपके पास वर होता है, आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी होती है, उसके बाद फिर आप लोगों को आईएनजी लगाना होता है और फिर ऑब्जेक्ट। ठीक है, इस तरीके से आपको पास्ट कॉन्टिन्यूअस के अंदर सेंटेंस को बनाना होता है। अब आप सबसे पहले क्या लिखिए, सब्जेक्ट को देखिए। सब्जेक्ट क्या होता है, जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं। किसके बारे में बात कर रहे हैं, पंखे के बारे में। तो आपको लिख देना होगा द फैन. ठीक है, फिर आपको क्या लगाना होगा, चल रहा था। अभी तो नहीं चल रहा, पास्ट में चल रहा था, पास्ट की एक क्रिया है तो आपको लगाना होगा वॉज, सिंगल है तो वॉज लगाना होगा, द फैन। चलने का मतलब क्या हो रहा है, द फैन चलने का मतलब होता है वर्क। ठीक है, द फैन वॉज वर्क, आपको फिर आईएनजी भी लगाना होगा, वर्किंग। क्या रहा आपका sentence, the fan was working, पंखा चल रहा था, द फैन वॉज वर्किंग, ये आपका सेंटेंस रहा। आपने क्या किया है, आपने आखिर के दो शब्दों को देखा है और उसी के आधार पर फिर आपने टेंस को पहचाना है कि ये पास्ट कॉन्टिन्यूअस का था। फिर आपने पास्ट कॉन्टिन्यूअस में कैसे सेंटेंस को बनाना है ये देखा और फटाक से अपने सेंटेंस को English में बना दिया। एक और सेंटेंस देखिए, यहाँ पर लिखा है सुबह से बारिश हो रही है। अब यहाँ पे क्या है, ये आखिरी जो आपके दो शब्द हैं ये हैं हो रही है।
आपको पता है बच्चों, हो रही है या फिर रही है, रहा है, रही है, कहाँ पर यूज़ किया जाता है? है तो आपका यूज़ किया जाता है वर्तमान काल में। अब जहाँ पर रहा है इसका मतलब क्या रहा बच्चों, ये आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस रहा। रहा है, रही है, रहे हैं, ये सभी आपके प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस के सेंटेंस हो रहे होते हैं। अब आपको इनको जब बनाना होता है तो आपके पास सबसे पहले सब्जेक्ट होना चाहिए, फिर आपको इज़ लगाना होता है, आपको एम लगाना होता है, आपको आर लगाना होता है, आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसी के साथ आप लोगों को आईएनजी लगाना होगा और ऑब्जेक्ट। अब देख लीजिए क्या है बच्चों कि आपका सब्जेक्ट क्या है, आपका सब्जेक्ट है सुबह, ठीक है। देखिए आपको लिखना होगा ये सिंस मॉर्निंग, फिर आपको क्या लगाना होगा, क्या हो रही है बारिश, the rain is going on, going on, ठीक है, हो रही है, होने के लिए आपने गो, उसके साथ फिर आईएनजी लगा दिया, या फिर हैपनिंग भी लिख सकते हैं, इसके कुछ भी अर्थ निकल सकता है। Since morning the rain is going on, सुबह से बारिश होती आ रही है। आपने कुछ नहीं किया है, आपने आखिर के दो शब्दों को देखा और उसी के आधार पर फिर आप लोगों ने क्या करा, उसी के आधार पर फिर आपने सेंटेंसेस को बनाया। अब एक और सेंटेंस लिखा है, वो क्या लिखा है, हमने नाश्ता कर लिया है। अब यहाँ पे क्या लिखा है, लिया है। यहाँ पे क्या मतलब हुआ, इसको हम लोग Hindi में सिंपल भाषा में कहें तो चुका है, है ना, कंप्लीट हो चुका है। When an action has been completed, जब कोई एक्शन कंप्लीट हो चुका होता है तो उसके लिए आप लोग प्रेजेंट परफेक्ट को लगाते हैं, याद है जी हाँ। और प्रेजेंट परफेक्ट में क्या होता है, प्रेजेंट परफेक्ट में आप लोगों को सब्जेक्ट लगाना होता है, फिर सब्जेक्ट के बाद आप लोगों को लगाना होता है या तो हैज़, इसी के साथ फिर आप लोगों को लगाना होता है हैव, फिर आपको लगानी होती है वर्ब की तीसरी क्रिया और उसी के साथ फिर आप लोगों को ऑब्जेक्ट लगाना होता है। यही करना है यहाँ पर। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सब्जेक्ट को ढूंढना होगा। सब्जेक्ट क्या है, हमने, हमने के लिए आप क्या लगा सकते हैं, वी, ठीक है। फिर आपने देखा कि सब्जेक्ट आपका प्लूरल है तो आपको लगाना होगा हैव, वी हैव, ठीक है। फिर आपको क्या लगाना होगा, नाश्ता, नाश्ते के लिए ब्रेकफास्ट, ठीक है। फिर आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म भी तो लगानी है, वी हैव टेकन, ठीक है, breakfast, we have taken breakfast. चलिए जी, अब आपके सामने कुछ और सेंटेंसेस रख देते हैं। अब यहाँ पर क्या है, पहले से ही मैंने Hindi और English के सेंटेंस रख दिए ताकि हम लोग टाइम को बचाकर अपने आप को जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करा सकें। यहाँ पे लिखा है मेरा आज अंग्रेज़ी पढ़ने का मन नहीं है, ठीक है। आपके सामने ये Hindi का सेंटेंस है और अधिकतर बच्चों की यही फीलिंग होती है जब English आती है, कंफ्यूज हो जाते हैं भैया। अब आपके सामने एक सेंटेंस है, यहाँ पर आपको आखिर के दो शब्दों को देखना है, क्या है, नहीं है। अब आपको पता चल गया कि जब भी आपका है वाला कोई भी वाक्य होता है Hindi का, इसका मतलब क्या होता है, वो आपका वर्तमान काल का होता है, है ना, वर्तमान काल का होता है। और वर्तमान काल में आपको कैसे सेंटेंस बनाना होता है, सब्जेक्ट आपको लगानी होती है वर्ब, उसके साथ एस और ई एस लगाना होता है और उसके बाद फिर ऑब्जेक्ट लगाना होता है। यही करना है। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट ढूंढना होगा। सब्जेक्ट क्या है आपका, आई, मेरा, मेरा मतलब आई, ठीक है। नहीं की बात हुई है तो आपने डू नॉट लगा दिया, नहीं है।
फील वर्ब लगानी होगी आपको। फील क्या है? मन का मतलब क्या रहा आपका? फील, आपने वर्ब लगा दी फील, ठीक है। पढ़ने का मन नहीं है तो लाइक स्टडिंग, आपको ने क्या करा इसके साथ लाइक स्टडिंग English टुडे, इस तरीके से आपने इस सेंटेंस को बनाया। अब आगे एक और सेंटेंस आप सभी के समक्ष मौजूद है। ये क्या है? बूढ़ी औरत अपनी पोती पर मुस्कुराई। क्या अभी भी मुस्कुरा रही है? नहीं, ये एक्शन कंप्लीट हो चुका है। देखिए यहाँ पर क्या है बच्चों, ना तो इस सेंटेंस के अंदर है है, ना ही इस सेंटेंस के अंदर था है, और ना ही इस सेंटेंस के अंदर गा गे गी है, है ना। तो अब पता कैसे चलेगा कि भैया ये कौन से काल से है? अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये कौन से टेंस से है? आपको सेंटेंस का भाव देखना होगा। You need to see the sense of a sentence. आपको सेंटेंस का भाव पहचानना होगा, व्यवहार पहचानना होगा कि सेंटेंस में किस तरीके की सिचुएशन है। सेंटेंस को ध्यान से पढ़िए। बूढ़ी बूढ़ी औरत अपनी पोती पर मुस्कुराई। क्या अभी भी मुस्कुरा रही है? नहीं भैया, मुस्कुरा चुकी, एक्शन कंप्लीट हो गया। और जहां पर कोई एक्शन कंप्लीट हो जाता है, जहां पर कोई वर्क कंप्लीट हो जाता है, तो आप लोगों को वहां पर भूतकाल लगाना होता है। ऐसे भी आपके सेंटेंस आ सकते हैं। अब आपको पता चल गया कि ये भूतकाल का सेंटेंस है, तो कैसे चेंज करेंगे आप? आपको सब्जेक्ट लगाना होगा, भूतकाल में वर्ब की सेकंड फॉर्म लगती है और ऑब्जेक्ट लगता है। आपको यही करना होगा। सबसे पहले आप लोग सब्जेक्ट को देखिए। सब्जेक्ट क्या है आप लोगों का? सब्जेक्ट है आपका बूढ़ी औरत, ठीक है। English में क्या बोलेंगे? The old lady. सब्जेक्ट लगा दिया। फिर आपको क्या लगानी होगी? वर्ब की सेकंड फॉर्म। मुस्कुराई था, सेकंड फॉर्म हो गई smiled. The old lady smiled. किस पर मुस्कुराई? अपनी पोती पर, एट हर ग्रैंड डॉटर। और बिल्कुल सिंपल तरीके से आपने क्या करा, आपने फटाक से अपने सेंटेंस को Hindi से English में कन्वर्ट कर दिया। कोई कंफ्यूजन यहाँ तक नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सिंपल तरीके से आप लोग समझते आए हैं। अब एक और सेंटेंस आप सभी की स्क्रीन पर लिखा है, चलिए इसको देख लेते हैं। ये सेंटेंस क्या कह रहा है? वह थोड़ी ताज़ा हवा खाने के लिए बाहर गया, ठीक है। अब आपने यहाँ पर क्या देखा, यहाँ पर भी ना तो है है, ना ही था है और ना ही होगा। ये आखिर में है ही नहीं, सेंटेंस के आखिर में ये तो है ही नहीं, ना है है, ना था है, ना होगा। अब पता कैसे चलेगा कि ये कौन से काल से है या फिर ये कौन से टेंस से है? यहाँ पर भी वही तरीका इस्तेमाल करना होगा कि आपको सेंटेंस का व्यवहार देखना होगा, सेंटेंस में किस तरीके की सिचुएशन है ये पहचानना होगा। वो थोड़ी ताज़ा हवा खाने के लिए बाहर गया, क्या अभी बाहर गया है? क्या बाहर जाएगा? नहीं भैया, जा चुका, एक्शन कंप्लीट हो चुका। आपको पता चल गया कि यहाँ पर जो आपका व्यक्ति था, जो सब्जेक्ट था, वो चला गया, बाहर चला गया, अर्थात एक्शन कंप्लीट हो गया, वर्क कंप्लीट हो गया। और जब वर्क कंप्लीट हो जाता है किसी सिचुएशन में, तो वहाँ पर हमें भूतकाल को लगाना होता है। और भूतकाल में क्या होता है? सब्जेक्ट होता है, वर्ब की सेकेंड फॉर्म होती है और ऑब्जेक्ट होता है। यही होता है, जी हाँ यही होता है। सबसे पहले सब्जेक्ट को देखो, सब्जेक्ट रहा आपका वह, वह को Hindi में कहा, English में कहा ही। फिर वर्ब की सेकंड फॉर्म क्या रहा? खाने के लिए बाहर गया। क्या खाने के लिए? ही वेंट आउटसाइड। जाना मतलब बाहर जाना क्या रहा? आपने वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाई। गो होती है फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म होती है, गो होती है आपकी फर्स्ट फॉर्म, वेंट होती है आपकी सेकंड फॉर्म। क्योंकि भूतकाल का सेंटेंस था तो आपने लगाया वेंट। ही वेंट कहाँ गया? आउटसाइड। किस लिए गया?
ताज़ा हवा खाने के लिए गया, for a breath of fresh air. ठीक है, अब खाएगा तो नहीं रोटी चम्मच लेके, तो Hindi में तो क्या रहता है बच्चों, खाना होता है, लेकिन English में क्या रहता है कि उसने ब्रीथ ऑफ फ्रेश एयर को महसूस किया। क्लियर है जी? जी हाँ क्लियर है। अब आगे आप सभी को एक और सेंटेंस मौजूद है, इसको भी आपको बिल्कुल ध्यान से देखना होगा। और यहाँ पर भी क्या है, इस सेंटेंस के अंदर भी ना तो है है, ना ही क्या है बच्चों था है, और ना ही होगा। अब पता कैसे चलेगा कि भैया ये कौन से काल से है? वही चीज़, वही तरीका, सेंटेंस का व्यवहार चेक कर लो, सेंटेंस की सिचुएशन चेक चेक करो, और उसी के आधार पर फिर आप क्या कर पाएंगे, सेंटेंस को पहचान कर, जल्दी से उसके टेंस को पहचान कर आप उसको Hindi से English में कन्वर्ट कर पाएंगे। क्या लिखा है, मैं निकम्मा हूँ। ठीक है जी, ये प्यारा सा सेंटेंस है, मैं निकम्मा हूँ। निकम्मा का मतलब क्या होता है, जो अपने आप को बिल्कुल बेकार मानता है, मैं निकम्मा हूँ। अब मैं आपको बताता चलता हूँ कि जब भी आपके पास कोई ऐसा शब्द हो जिसके आखिर में हूँ हो, उसको भी आपको वर्तमान मानना होता है, है ना। अब ये सेंटेंस आपने देखा, आपको क्या पता चला, क्या ये पहले निकम्मा था अब निकम्मा नहीं है? नहीं, ऐसा तो नहीं है, पहले बेकार नहीं था अब भी बेकार है। वर्तमान की बात हो रही है कि at present time that person is still worthless. अब आपने सेंटेंस को पढ़ा, सेंटेंस को पढ़ने के बाद पता चल गया कि ये आपका वर्तमान काल का है, और वर्तमान काल के लिए आपको सब्जेक्ट लगाना होगा, आपको क्या करना होगा, आपको इज एम आर लगाना होगा, और फिर क्या करना होगा, फिर आपको वर्ब लगानी होगी। आपने सबसे पहले देखा सब्जेक्ट, सब्जेक्ट रहा आपका मैं, तो आपने लिख दिया आई। आई के साथ हमेशा आपको एम लगाना होता है, I am. किस तरीके का व्यक्ति हूँ, निकम्मा। निकम्मे को आपने क्या कह दिया, गुड फॉर नथिंग, या फिर वर्थलेस भी कह सकते हैं, I am a good for nothing. Clear हुआ जी? जी हाँ क्लियर हुआ। क्यों ना आपके सामने एक और एग्जाम्पल रखा जाए ताकि आपकी समझ में और अच्छे तरीके से सेंटेंसेस को रख सकें। यहाँ पर ये जो सेंटेंस लिखा है, वो अपने कमरे में रो रही थी। क्या कर रही थी जी? वो अपने कमरे में रो रही थी। आखिर के दो शब्दों को पकड़ लो, आखिर के दो शब्दों को पकड़ो, क्या लिखा है, रही थी। और आपको पता है कि जब भी था, थे, थी की बात हो रही होती है, इसका मतलब वो भूतकाल का सेंटेंस होता है। और अगर वहाँ पर रहा, रही की बात हो रही है और वहाँ पर था है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, वो पास्ट कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस है। अभी रो रही है नहीं, पास्ट में एक निश्चित समय पर रो रही थी। तो ये आपका क्या रहा, ये आपका भूतकाल रहा पास्ट कॉन्टिन्यूअस का। अब आपको इसको क्या कर लेना है, आप लोगों को इसको चेंज करना है। और पास्ट कॉन्टिन्यूअस में कैसे बनते हैं सेंटेंसेस, सब्जेक्ट होगा, आपको वॉज लगाना होगा, आपको वर लगाना होगा, आपको इसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी होगी, आपको आईएनजी लगाना होगा और उसके बाद फिर आपको ऑब्जेक्ट लगाना होगा। चलिए जी चेक कर लेते हैं। आपने सबसे पहले क्या देखा, सब्जेक्ट को देखा। सब्जेक्ट है आपका वह, और क्या है, रो रही थी, इसका मतलब फीमेल होगी क्योंकि रही थी की बात हो रही है, रहा था कि नहीं। तो सब्जेक्ट आपका क्या रहा, शी रहा, फीमेल रहा, आपने लिख दिया शी। फिर आपको देखा कि ये शी था तो उसके बाद आपको वॉज लगाना होगा, अगर प्लूरल होता तो वर लगाना होता, आपने यहाँ पर वॉज लगाया, she was. फिर आपने क्या लिखा देखा, वर्ब रही आपकी रो, आपने लगा दिया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्राई, उसके साथ फिर आपने लगाया I N G, she was crying. कहाँ पर रो रही थी, अपने कमरे में, इन हर रूम।
क्या मुश्किल रहा? बिल्कुल भी नहीं। आपने सेंटेंस के आखिरी दो शब्दों को पहचाना और उसके बाद फिर आपने जल्दी से टेंस को पहचाना, फिर उस टेंस में कैसे सेंटेंसेस बनते हैं उसको रखा और फिर आपने फटाक से अपने सेंटेंस को बना लिया। कोई ज़्यादा जटिलता नहीं है, बहुत ही सिंपल तरीके से आपको ये बात बता दी गई। अब यहाँ पर एक और सेंटेंस है, मैं फैसला कर चुका हूँ। भाई मैंने एक फैसला कर लिया है, है ना। क्या है बच्चों? चुका हूँ। अब चुका हूँ का मतलब क्या है कि भैया इसने जो काम था, जो एक्शन था वो कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पर एक्शन और कंप्लीट काम कंप्लीट हो चुका है, पूरा हो चुका है, फिनिश हो चुका है। जब वहाँ पर, जब कहीं पर कोई काम या फिर कोई वर्क क्या होता है बच्चों, कंप्लीट हो जाता है, एक्शन कंप्लीट हो जाता है, पूरा हो जाता है, तो आप लोग वहाँ पर लगाते हैं प्रेजेंट परफेक्ट, है ना, याद है? When an action has been completed you use present perfect. और प्रेजेंट परफेक्ट में क्या होता है, आपको लगाना होता है सब्जेक्ट, फिर इसके साथ आपको हैज़ लगाना होगा या तो हैव लगाना होगा सब्जेक्ट के आधार पर, फिर आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी होती है और ऑब्जेक्ट। अब क्या है यहाँ पर, यहाँ पर लिखा है मैं, मैं को आपने क्या पहचाना, ये आपका सब्जेक्ट रहा, तो आपने लिख दिया आई, आई। फिर आपने क्या देखा, यहाँ पर आपने आई लिख दिया सब्जेक्ट, फिर आपको या तो हैज़ लगाना होगा या हैव। यहाँ पर हैव लगाएंगे क्योंकि आपको पता है कि जब भी आपके पास यू होता है, वी होता है, आपके पास दे होता है और आपके पास आई होता है, तो आपको हैव को लगाना होता है। और जब सिंगुलर सब्जेक्ट्स होते हैं तो आपको हैज़ लगाना होता है। अब आपने देख लिया कि यहाँ पर आपके साथ आई था तो आपने हैव लगा दिया। फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, फैसला कर चुका हूँ, वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या आएगी, फैसला मतलब मेड, ठीक है, वर्ब की थर्ड फॉर्म। फैसला का मतलब क्या रहा, decision, I have made a decision. Clear हो गया जी, बिल्कुल बिल्कुल क्लियर हो गया। और इस तरीके से बिल्कुल सरलतम रूप में आपने क्या कर दिया बच्चों, आपने अपने सेंटेंस को परिवर्तित कर दिया, Hindi से English में आप उसको लेके चले गए। क्यों ना कुछ और एग्जाम्पल्स आप सभी के सामने रख दिए जाएं। अब यहाँ पर एक सेंटेंस है, मैं ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में विद्यार्थी हूँ। अच्छी बात है भाई, दुनिया के सबसे बेहतरीन कॉलेज में पढ़ रहे हैं आप। सेंटेंस है, मैं ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में विद्यार्थी हूँ। विश्वविद्यालय को English में कहा जाता है यूनिवर्सिटी। आपने सेंटेंस को ध्यान से पढ़ा, क्या लिखा है, मैं ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में विद्यार्थी हूँ। सेंटेंस के आखिरी दो शब्दों को आपने देखा, Hindi के ये जो सेंटेंस था इसके आपने आखिरी दो शब्दों को देखा और यहाँ पर है विद्यार्थी हूँ। इसका मतलब क्या है, क्या पहले विद्यार्थी था? नहीं, अभी है, विद्यार्थी हूँ, है ना। विद्यार्थी हूँ का मतलब क्या है, अभी इसी समय के अंदर है। और जब कोई इसी समय की बात हो रही होती है, इसका मतलब वो वर्तमान काल की बात हो रही होती है, अर्थात प्रेजेंट की बात हो रही होती है। प्रेजेंट में क्या होता है, सबसे पहले आपको पहचानना होगा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट रहा आई, आई के साथ हमेशा एम लगता है, I am. क्या हो भाई आप, विद्यार्थी, स्टूडेंट लगा दिया। कहाँ के हो, एट ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। क्या मुश्किल रहा, बस आपने काल को पहचाना है, आपने टेंस को पहचाना है और उसके बाद उसमें कैसे सेंटेंस बनेंगे ये आपको पता है। क्यों ना कुछ और एग्जाम्पल्स आप सभी के सामने रख दिए जाएं, एक एक कर कर इनको भी देख लेते हैं और आपके सामने बातों को रखते चलते हैं। क्या लिखा है, आप कोई दिलचस्प किताब पढ़ रहे हैं क्या?
अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछ लिया गया है। इससे पीछे जितने भी सेंटेंसेस थे वो सारे सेंटेंसेस थे। यहाँ पर एक प्रश्न आपसे पूछा गया है, इंटरोगेटिव सेंटेंस है ये आपका। आप कोई दिलचस्प किताब पढ़ रहे हैं क्या? ठीक है। अब आपने क्या देखा कि यहाँ पर क्वेश्चन है। किस तरीके का क्वेश्चन है? क्या क्या ये पूछ रहा है कि आप कल क्या पढ़ रहे थे? नहीं। या फिर कल क्या पढ़ोगे ये पूछ रहा है। अभी इसी समय में करंट सिचुएशन में आप क्या पढ़ रहे हैं, ये बात पूछी गई। आप कोई दिलचस्प किताब पढ़ रहे हैं क्या? ये आपका क्वेश्चन रहा। अब आपको इसको क्या करना है, आप लोगों को इसको चेंज करना है Hindi से English के अंदर। तो कैसे कन्वर्ट करना होगा? सबसे पहले देखो कि पढ़ रहे हैं, अभी करंट की बात हो रही है, इसका मतलब ये आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस रहा, जो काम अभी किया जा रहा होता है, क्योंकि एक व्यक्ति अभी काम कर रहा है तो ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस रहा। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में कैसे बनते हैं क्वेश्चन, क्योंकि ये सवाल है, या तो आपको इज लगाना होता है, या तो आपको एम लगाना होता है, या तो आपको आर लगाना होता है, फिर आपको सब्जेक्ट लगाना होता है, फिर आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसी के साथ फिर आपको आईएनजी लगाना होता है और ऑब्जेक्ट। याद है? जी हाँ, आपको ये चीज़ याद है कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस के अंदर जब आपको क्वेश्चंस बनाने होते हैं तो इस तरीके से बनते हैं, is am are, subject, verb की फर्स्ट फॉर्म, आईएनजी और ऑब्जेक्ट। अब आपको पहचानना होगा कि आपका सब्जेक्ट क्या है। सब्जेक्ट है आपका क्या बच्चों? सब्जेक्ट है आपका यू। ठीक है, क्या है? आपकी बात हो रही है ना, आपको आपने कहा यू, और इसी के साथ फिर आपने क्या लगा दिया यहाँ पर यू लिखा, और जहां पर यू होता है तो आपको आर लगाना होता है, आर यू. क्लियर हो गया? Are you क्या हो रहा है? पढ़ रहे हैं, इसके साथ फिर आपको वर्ब लगाना होगा। पढ़ने को क्या कहेंगे आप? पढ़ने को कहेंगे आप रीड, उसके साथ फिर आपको आईएनजी लगानी होगी, रीडिंग, आर यू रीडिंग. क्या पढ़ रहे हो? एक दिलचस्प किताब, एन इंटरेस्टिंग बुक। दिलचस्प का मतलब हो गया इंटरेस्टिंग, किताब का मतलब बुक, एक के लिए एन लगाया। क्लियर है? Are you reading an interesting book, यह आपका क्वेश्चन रहा। देखो मुश्किल कुछ भी नहीं है, बस आपको आखिर के दो शब्दों को पहचानना है। दो शब्द में अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो सेंटेंस के सेंस को पहचानो और उसके बाद फिर उसको Hindi से English में अनुवादित करते रहो। आगे देखिए, उन्हें अपने अकलमंद बेटे पर नाज है। ठीक है, क्या है बच्चों? उन्हें अपने अकलमंद बेटे पर नाज है। नाज था नहीं, मतलब फक्र था, गर्व था। नाज का मतलब क्या होता है? गर्व। गर्व को और Hindi में क्या कहते हैं? चलो उसका English अनुवाद बता देता हूँ, प्राउड, है ना, प्राउड कहा जाता है, फक्र जिसे कहते हैं, फक्र है जी। उन्हें अपने अकलमंद बेटे पर नाज है, गर्व है, फक्र है, प्राउड है। अब आपने सेंटेंस को देखा, पता चल गया कि ये वर्तमान काल का सेंटेंस है, क्योंकि इसमें किसी भी तरीके से क्या है बच्चों, कोई भी बात नहीं की गई है। किससे रिलेटेड? पास्ट से रिलेटेड या फिर फ्यूचर से रिलेटेड। अब आपको क्या करना होगा, सबसे पहले सब्जेक्ट को पहचानना होगा। सब्जेक्ट क्या है आपका? उन्हें, तो उन्हें के लिए आपने दे लगा दिया, दे। ठीक है, दे आर क्या है बच्चों? नाज है। ठीक है, तो आपने लगाया प्राउड, दे आर प्राउड. किस चीज़ का प्राउड है उनको? ऑफ their clever सन, कि उनका बेटा बहुत अकलमंद है। ठीक है जी, चलिए अब आपके सामने एक और सेंटेंस रखते हैं और फिर हम लोग क्या करते हैं, फिर हम लोग आपको होमवर्क की तरफ लेके जाएंगे। आप सभी की स्क्रीन पर लिखा है कितने सैंडविच बचे हैं, है ना। अब आपने क्या देखा भाई, आखिर में यहाँ पर है, है, और ये क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है। क्या पूछा जा रहा है? क्वेश्चन। अब जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको क्या करना होता है, तब आपको ध्यान से देखना होता है कि यहाँ पर क्वेश्चन को कैसे बनाना है। सबसे पहले देखिए कि क्या लिखा है, कितने। कितने के लिए आपने लगाया हाउ मैनी, कितने के लिए आपने लगाया हाउ मैनी. क्या पूछा जा रहा है? कितने सैंडविच, सैंडविच के लिए सैंडविचेस आएगा, हाउ मैनी सैंडविचेस। फिर आपने क्या देखा, सैंडविचेस है, प्लूरल है तो आपने आर लगाया, there left, how many sandwiches are there left. ठीक है, एक और सेंटेंस है, इसको भी देख लीजिए। ये साइकिल तुम्हारे लिए बहुत छोटी है। सेंटेंस के आखिर के दो शब्दों को देखा आपने, क्या पता चला आपको कि यहाँ पर लिखा है छोटी है, और है मतलब जहाँ पर होता है उसका मतलब वो वर्तमान काल होता है, या फिर आप क्या कह सकते हैं प्रेजेंट टेंस होता है। और प्रेजेंट टेंस के अंदर आप लोगों को क्या करना होता है, सबसे पहले सब्जेक्ट रखना होता है। सब्जेक्ट क्या है, ये साइकिल, दिस साइकिल। अब साइकिल है, सिंगल है तो आपको लगाना होगा इज, दिस साइकिल इज क्या है, बहुत छोटी है, टू स्मॉल, किसके लिए, तुम्हारे लिए, for you. This cycle is too small for you. और इस तरीके से सिंपल रूम में आपने Hindi से English में अपने सेंटेंसेस को बना लिया। अब आपकी स्क्रीन पर क्या है बच्चों, एक दो तीन चार पाँच, पाँच सेंटेंसेस हैं। एक एक कर कर इनको पढ़िएगा और इनको आप लोग क्या कीजिएगा, इनको आप लोग English से, Hindi से English में कन्वर्ट कीजिएगा। आपकी स्क्रीन पर ये जो आखिरी के दो शब्द दिख रहे हैं, सेंटेंस के आखिरी के दो शब्दों को आपको पहचानना होगा। आते हैं, जैसे क्या है, लाना चाहिए, व्यवहार करिए, ले लीजिए, ठीक है, क्या करूं, इनके दो आखिर के दो शब्दों को पढ़िएगा और जब आप आखिर के इन दो शब्दों को पढ़ लेंगे तो आप समझदारी के साथ क्या कर पाएंगे, इनको Hindi से English में कन्वर्ट कर पाएंगे। क्या कोई कंफ्यूजन, क्या कोई डाउट रहा? जी नहीं, बिल्कुल डाउट नहीं रहा। तो अब आज की क्लास में हम लोगों ने क्या सीखा, आज की क्लास में हम लोगों ने यही सीखा है कि जब भी आपको English में ट्रांसलेट करना है, Hindi से English में ट्रांसलेट करना है, तो आखिर के दो शब्दों को पहचानो अपने Hindi के वाक्य के। जब आप अपने आखिर के दो शब्दों को पहचान लेंगे Hindi के वाक्य के, उसी के आधार पर फिर आप लोग ट्रांसलेट करेंगे Hindi से English में। टेंसेस को पहचान कर आपको उनको ट्रांसलेट करना है। या आपके स्क्रीन पर आपके दिए हुए होमवर्क हैं, पांच सेंटेंसेस हैं, आप लोग चाहें तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसके बाद क्या कीजिएगा, अपने आंसर्स को हमारे साथ इन Hindi में लिखे हुए सेंटेंसेस को English में ट्रांसलेट कर कर शेयर कीजिएगा। तो अब तक की जो हमारी क्लास रही है इसके अंदर हमने TRANSLATION के दो लेक्चर्स कर लिए। कल भी हमारा TRANSLATION का ही लेक्चर होगा और इससे संबंधित कुछ और गहराई वाली बातें हम आपके साथ करेंगे। अगर आप बच्चों को क्या करना है, अगर आप बच्चों को कुछ टॉपिक्स सजेस्ट करने हैं, वो टॉपिक्स जो आपको लगता है कि आपके पेपर में आ सकते हैं, आने के चांसेस हैं और अभी आपको उसमें और इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, तो आप अपने English से रिलेटेड टॉपिक्स को सजेस्ट कीजिए। English Grammar से रिलेटेड हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे कि ये जो आपके ग्रामर से रिलेटेड टॉपिक हैं इनको आने वाली क्लास में रखें। जिस टॉपिक की होगी सबसे ज़्यादा डिमांड उसी टॉपिक को लेकर आएंगे हम आपके सामने। अब इसी आशा और उम्मीद के साथ कि ये जो हमारी आज की क्लास रही है बहुत ही ज्ञानवर्धक रही होगी और आप बच्चों को समझ में आई होगी। अगर आज की क्लास से संबंधित कोई डाउट और कंफ्यूजन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। कल की क्लास में आपके डाउट और कंफ्यूजन को पूरा पूरा कोशिश करने, क्लियर करने की कोशिश की जाएगी। मुलाकात होगी आपसे कल, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।